Hello friends, good morning to all of you. मैं engineer Rahul Ranjan study India Adda के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत करता हूं। सभी बच्चे लाइव आ जाएं। आज हम लोग जो है ना केमिस्ट्री में केमिकल रिएक्शन, केमिकल रिएक्शन का क्लास है ऑलरेडी आपको कंप्लीट करवा दिया गया है। वो केमिकल रिएक्शन का जो हम लोग जो है ना रासायनिक अभिक्रिया का आज हम लोग न्यूमेरिकल प्लस उसका एमसीक्यू क्वेश्चन देखने वाले हैं। यानी फर्स्ट क्लास जो आपको इसको हुआ था वो फुल थ्योरी का हुआ था, और आज जो है ये पार्ट टू क्लासेज है केमिकल रिएक्शन का, रासायनिक अभिक्रिया का, जिसमें आज हम लोग जो है इसका न्यूमेरिकल प्लस इसका एमसीक्यू क्वेश्चन देखने वाले हैं। ठीक है, सभी बच्चे लाइव आ जाए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के बेल आइकन को ऑन कीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाएगा। आपको पता होना चाहिए जी कि यहाँ पे पॉलिटेक्निक का आज जो क्लासेस नंबर 131 है, 131 यानी 131 क्लासेज अब तक हो चुके हैं पॉलिटेक्निक का इस चैनल के माध्यम से, ठीक है ना। और प्लस पे आपको बता दूं कि टेस्ट का तो लगभग 50 प्लस ऑलरेडी टेस्ट हो चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे 131 नंबर का आज क्लासेज होने वाला है, और जो पेड स्टूडेंट है उन लोगों को इसका पीडीएफ जो है प्रोवाइड करा दिया गया था थ्योरी वाला। तो सभी बच्चे एक बार मेजोरिटी अपना दिखा दीजिए कि स्टडी करके आए हैं ना, क्योंकि स्टडी करके आए, मैं ऑलरेडी बोला था पढ़ के जो आएगा वही आज को क्लासेस में इंटरेस्टिंग के साथ में और भी मजा कर पाएगा, ठीक है ना। तो ध्यान से देखिएगा, जो आप लोगों के लिए जो थ्योरी है जो प्रोवाइड कराया गया था, पूरा कंप्लीट थ्योरी यहाँ पे प्रोवाइड कराया गया था, सारा आप लोग स्टडी करके आए हैं ना जी, बिल्कुल जो स्टडी करके आए होंगे सारा यही सब फॉर्मूला से आप लोग को आज जो है ना क्वेश्चन यहाँ पे बनाना होगा न्यूमेरिकल को, ठीक है ना। सारा स्टडी करके आए हैं ना, बताइएगा, ठीक है। फिर जब स्टडी करके आए हैं तो आज सेशन में बहुत मजा आने वाला है, ठीक है ना। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा और पेड कोर्स जल्द से जल्द ज्वाइन कीजिए। पचासी चौवालीस इकसठ तिरपन बावन ये नंबर पे व्हाट्सएप कीजिए और यहाँ से जो है ना पेड कोर्स मात्र हम लोग क्वेश्चन को शुरू करते हैं, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा, बनाइएगा सभी लोग, मजा आ जाएगा। क्वेश्चन है पॉइंट टू फाइव मोल एसेट अणु में एस के परमाणुओं की संख्या क्या होगा। न्यूमेरिकल का क्वेश्चन है, सभी स्टूडेंट बनाइएगा। Every student must try to solve this question, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देख सकते हैं ट्रिपल ई 2002 में भी पूछ दिया था और वैसे पॉलिटेक्निक के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ से इस टाइप के क्वेश्चन इस चैप्टर से निकाले जाते हैं। आपको 30 सेकंड दिया गया, सभी लोग बनाइएगा।
सभी लोग बनाइएगा, अच्छा क्वेश्चन है। एसेट, हाँ क्या बोला जा रहा है जी, पॉइंट टू फाइव मोल एसेट अणु में एस के परमाणुओं की संख्या ज्ञात करना है। तो क्या होगा देखिएगा, एक मोल में क्या होता है जी, एक मोल में अवोगाड्रो संख्या होता है। अवोगाड्रो संख्या यानी कहने का मतलब एन ए लिख देते हैं, एन ए लिख देते हैं, लास्ट में इसका वैल्यू पुट कर देंगे। एक मोल में होता है एन ए होता है, एन ए बोले तो अवोगाड्रो संख्या, ठीक है। और हमको क्या निकालना है, और आपको पता होना चाहिए कि यहाँ पे जो है ना point two five, point two five, point two five mole, point two five mole में क्या हो जाएगा जी, पॉइंट टू फाइव मोल में क्या हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा, पॉइंट टू फाइव मोल में क्या हो जाएगा जी, एन ए, एन ए गुने क्या हो जाएगा, एन ए गुने पॉइंट टू फाइव हो जाएगा, बिल्कुल पॉइंट टू फाइव हो जाएगा। और आपको पता होना चाहिए कि सल्फर का कितना एस एट, सल्फर का, सल्फर का एस एट आठ परमाणु का चाहिए ना, आठ एटम को हमको चाहिए, सल्फर का आठ को चाहिए ना, तो इसको क्या हो जाएगा, एन ए गुने पॉइंट टू फाइव गुने आठ हो जाएगा। यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। यानी कहने का मतलब जो करेक्ट आंसर क्या आएगा, ध्यान से देखिएगा, एन ए गुने पॉइंट टू फाइव गुने आठ हो जाएगा। एन ए का वैल्यू क्या होता है, एवोगाड्रो संख्या कितना होता है जी, एवोगाड्रो संख्या बताइएगा, सिक्स पॉइंट जीरो टू थ्री गुने दस के पावर ट्वेंटी थ्री गुने पॉइंट टू फाइव गुने आठ हो जाएगा। यानी इसको जो है सोल्व कर लीजिएगा तो इसका जो आएगा आंसर आठ एटम है ना, एसेट है, आठ एटम का है, यानी इसको सोल्व आउट कर लीजिएगा तो आपका कुछ आंसर आएगा, वो कुछ इस तरीका से आएगा, पॉइंट, सॉरी, बारह पॉइंट फोर गुने दस के पावर ट्वेंटी थ्री आएगा, जो कि ऑप्शन ए में गिवन है। ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन था, सिंपल क्वेश्चन था, और इस चैप्टर से इस टाइप के क्वेश्चन निकाले जाते हैं, पूछे जाते हैं। ध्यान से देखिएगा, पॉइंट टू फाइव मोल एसेट अणु के एस के परमाणुओं की संख्या निकालना है। एक मोल में एन ए होता है, एन ए बोले तो अवोगाड्रो संख्या होता है। पॉइंट टू फाइव मोल में क्या होगा, एन ए गुने पॉइंट टू फाइव हो जाएगा, ठीक है ना। तो एन ए गुने पॉइंट टू फाइव गुने हमको निकालना कितना है, आठ अणु को निकालना है, एट अणु को निकालना है, एट अणु एसेट का निकालना है। डायरेक्ट लिख दीजिए, एसेट का क्या हो जाएगा, एसेट का हो जाएगा, एसेट में एस परमाणु की संख्या क्या होगा, एस परमाणु की संख्या, एस परमाणु की संख्या होगा, की संख्या, एस परमाणु की संख्या क्या होगा जी, एन ए गुने पॉइंट टू फाइव गुने एट, यानी एन ए का वैल्यू क्या होता है, एवोगाड्रो संख्या सिक्स पॉइंट जीरो टू थ्री गुने टेन का पावर ट्वेंटी थ्री गुने पॉइंट टू फाइव गुने आठ हो जाएगा। यानी इसको सोल्व कर लीजिएगा तो इतना कुछ आंसर आएगा, जो कि ऑप्शन ए में गिवन, ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, बेसिक क्वेश्चन था, इसको बनाइएगा।
इसको बनाइएगा सभी लोग, सभी स्टूडेंट्स आंसर आना चाहिए। किसी यौगिक का मूलानुपाती सूत्र C two C H four, C two H four O है, यदि यौगिक का बाष्प घनत्व चौवालीस हो तो अनुसूत्र क्या होगा? Very very important, star mark करके इसको लगा लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस चैप्टर से ना मूलानुपाती सूत्र अनुसूत्र निकालने के लिए डायरेक्ट पूछा जाता है। इसका मैं फॉर्मूला भी आपको बताया था थ्योरी वाले क्लास में, सारा ये सब थ्योरी से अब हम लोग क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ पे सारा करवा भी दिया गया, ध्यान से देखिएगा इसका फॉर्मूला कहाँ पे है जी। देखिए मूलानुपाती सूत्र अनुसूत्र, यही फॉर्मूला से आपको उस क्वेश्चन को बनाना है। अभी भी यहाँ पर लिखवा दिया था ना, देखिएगा बनाइए सभी लोग, सभी लोग से आंसर आना चाहिए। देखिएगा यहाँ पे मैं लिख देता हूं ताकि सभी को स्पष्ट समझ में आ जाए। यौगिक, सॉरी, यौगिक का मूलानुपाती सूत्र, मूलानुपाती सूत्र भार, मूलानुपाती सूत्र भार कैसे निकलेगा? कितना है जी? C two H four O है, यानी सी टू कार्बन है ना, कार्बन यानी बारह होता है, यानी दो गुने दो गुने बारह हो जाएगा, प्लस हाइड्रोजन का एक होता है, एक गुने चार हाइड्रोजन तो चार हो जाएगा, प्लस ऑक्सीजन का सोलह होता है, सोलह गुने वन यानी सोलह हो जाएगा। इसको सोलह आउट कर लीजिएगा तो सोलह और चार, सोलह चार बीस, बारह दूनी चौबीस, बीस बीस चालीस और चौवालीस, चौवालीस आ गया, ठीक है। मूलानुपाती सूत्र का भार आ गया, इतना चौवालीस आ गया। बिल्कुल जब चौवालीस आ गया और यौगिक का बाष्प घनत्व कितना हो गया, यही ना हो गया, चूंकि यौगिक का बाष्प घनत्व चौवालीस दे रखा है, यौगिक का बाष्प घनत्व, बाष्प घनत्व, यौगिक का बाष्प घनत्व कितना दे रखा है जी? चौवालीस दे रखा है। मूलानुपाती सूत्र भार भी हम लोग चौवालीस निकाल दिए हैं, ठीक है। तो यौगिक का भार क्या हो जाएगा? यौगिक का भार क्या हो जाएगा? यौगिक का भार, यौगिक का भार क्या हो जाएगा? क्योंकि हमको भार निकालेगा तभी तो फॉर्मूला पे बना पाएगा। यौगिक का पूरा बेसिक से मैं समझा रहा हूँ। यौगिक का भार क्या हो जाएगा? फॉर्मूला होता है दो गुने बाष्प घनत्व होता है, दो गुने बाष्प घनत्व होता है, दो गुने बाष्प घनत्व, यानी दो गुने बाष्प घनत्व कितना है? चौवालीस, यानी अट्ठासी हो गया। यौगिक का भार कितना आ गया जी? अट्ठासी आ गया। यौगिक का भार हम लोग कितना आ गया? अट्ठासी आ गया। हम लोग फॉर्मूला जानते हैं, एन बराबर क्या होता है? अनुसूत्र, अनुसूत्र ऑलरेडी कल के क्लास में बताया था, अनुसूत्र बटा क्या होता है? मूलानुपाती सूत्र होता है, मूलानुपाती सूत्र होता है, मूलानुपाती सूत्र होता है, बिल्कुल। यानी इसको भार में कन्वर्ट कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, यही चीज लिख देता हूं, अनु अनुभार बटा क्या होगा, मूलानुपाती सूत्र का भार हो जाएगा, यानी मूला मूलानुपाती सूत्र भार हो जाएगा। ठीक है, वही चीज लिख दिया हूं, यानी इसको कर दीजिए। अनुभार कितना है जी, अनुभार हम लोग का कितना निकल गया, अट्ठासी निकल गया है, बटा मूलानुपाती सूत्र का भार कितना है यहाँ पे देखिएगा चौवालीस है, चौवालीस यानी कहने का मतलब चौवालीस दूनी अट्ठासी, दो आ गया, दो आ गया ना। तो हम लोग को क्या निकालना है, हम लोग पूरा बेसिक से लिख रहा हूं तभी इतना लिखने को, लेकिन डायरेक्ट बनाएगा तो डायरेक्ट जो है सब लिखने की जरूरत नहीं होगा, मैं लिख रहा हूं ताकि सभी को स्पष्ट रूप से समझ में आना चाहिए। हाँ, यानी C two C H four का हमको निकालना है ना, तो यहाँ पे डायरेक्ट लिख देता हूं, यहाँ पे डायरेक्ट डायरेक्ट लिख देता हूं, यानी अनुसूत्र क्या हो जाएगा, इसीलिए अनुसूत्र, अनुसूत्र क्या हो जाएगा जी, अनुसूत्र बराबर क्या हो जाएगा, मूलानुपाती सूत्र जो निकाले हैं ना गुने एन हो जाएगा, यानी मूलानुपाती सूत्र, मूलानुपाती सूत्र, मूलानुपाती जो सूत्र दिया हुआ ना, मूलानुपाती सूत्र गुने एन हो जाएगा, गुने एन हो जाएगा। यानी मूलानुपाती सूत्र कितना है जी, मैं यहाँ पर लिख दिया हूं ताकि एक स्टूडेंट को प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। सी टू एच फोर ओ है, क्या है, C two H four O, C two H four O है, हम लोगों को कितना आया है, एन का वैल्यू टू आया है, यानी कहने का मतलब गुने टू हो जाएगा, यानी कहने का मतलब सी टू दो दूनी के चार, सी फोर हो जाएगा, एच चार दूनी के आठ हो जाएगा, ओ, ओ कितना हो जाएगा, ओ टू हो जाएगा, ओ टू हो जाएगा, यानी ये इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आएगा। ठीक है ना, क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ये आएगा। देखिए इस टाइप का क्वेश्चन बहुत आप लोग प्रैक्टिस कीजिए, इस टाइप का क्वेश्चन ना बहुत मूलानुपाती सूत्र ये सब जो है ना निकालने के लिए एक क्वेश्चन इस चैप्टर से यही एक न्यूमेरिकल बनता है जो इस चैप्टर से पूछा जाता है। ठीक है ना, इसको अच्छे से बना लीजिएगा। कितना आंसर आ गया जी, जो इसका आंसर आ गया ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, C four H eight O two, C four H eight O two, C four H eight O two. चलिए अगला क्वेश्चन को बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, इस क्वेश्चन को बनाइएगा, इस क्वेश्चन को बनाइएगा। यदि जल का अणुसूत्र एच टू ओ है, इसमें हाइड्रोजन तत्व का प्रतिशत मात्रा क्या होगा? ठीक है, बनाइएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इस टाइप का क्वेश्चन पूछा जाता है, वीवीए लगा लीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। आपको थर्टी सेकंड समय दिया गया है, सब लोग बनाइएगा जी, सभी लोग बनाइएगा। थर्टी सेकंड समय दिया गया है। पेड ग्रुप में सारा का पीडीएफ जो है प्रोवाइड करा दिया जाएगा। जल्द से जल्द जो स्टूडेंट अभी भी सोच रहे हो ना, वो कहीं ना कहीं अपने आप को लैक कर रहे हो, जल्द से जल्द ज्वाइन कर लो। अभी मौका है, रिवीजन करने का टाइम है, अभी अब पूरा स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, पूरा कंप्लीट सिलेबस का स्टडी करते रहिए। किसी भी क्वेश्चन में डाउट होता है डायरेक्ट डाउट जो है ना डिस्कशन ग्रुप में पूछ लिया कीजिए। बनाएगा सभी लोग।
अनुसूत्र H2 है, इसमें हाइड्रोजन तत्व का प्रतिशत मात्रा क्या होगा। कितना सिंपल क्वेश्चन है हाइड्रोजन का, एकदम सबको मैं लिखते चल रहा हूं ताकि एक स्टूडेंट को प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। वैसे तो जो है ना 10 सेकंड में क्वेश्चन बन जाएगा, लिख देता हूं ताकि सभी को समझ में आना चाहिए। सबसे पहले निकालिए जल का अनुभार, जल का अनुभार निकालिए, पूरा स्टेप वाइज लिख देता हूं। जल का अनुभार क्या हो जाएगा जी, H2 होता है ना, H2O में क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन का एक दे रखा है, यानी क्या हो जाएगा, दो हाइड्रोजन है, यानी कहने का मतलब दो गुने एक हो जाएगा, प्लस ऑक्सीजन का सोलह होता है, प्लस सोलह हो जाएगा, सोलह दो क्या होता है अठारह हो जाएगा। जल अणु में दो हाइड्रोजन परमाणु है, लिख देता हूं ताकि एक को प्रॉब्लम नहीं होने दूंगा। जल कैसे बोलते हो, न्यूमेरिकल में प्रॉब्लम होता है, एक को प्रॉब्लम नहीं होने दूंगा। जल अणु में कितना हाइड्रोजन परमाणु है, दो हाइड्रोजन परमाणु है, दो हाइड्रोजन परमाणु है, ठीक है ना। H2 यानी दो हाइड्रोजन परमाणु है। अतः हम लोग बोल सकते हैं H2O में हाइड्रोजन की मात्रा क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन की मात्रा क्या हो जाएगा जी, हाइड्रोजन की मात्रा क्या हो जाएगा, दो गुने H बराबर क्या हो जाएगा, दो गुने हाइड्रोजन का H दे रखा है यानी दो हो जाएगा। हमको प्रतिशत निकालना है तो प्रतिशत निकाल दीजिए, प्रतिशत डायरेक्ट इसमें निकाल दीजिए, क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन का प्रतिशत निकालना है, जल में, जल में हाइड्रोजन का प्रतिशत, जल में हाइड्रोजन का प्रतिशत निकालना है, हाइड्रोजन का प्रतिशत निकालना, परसेंटेज निकालना है, क्या हो जाएगा, कितना है जी, दो है हाइड्रोजन, अठारह में दो यानी डायरेक्ट कर दीजिए अठारह कितना परसेंट दो, यानी कहने का मतलब दो बाई अठारह गुने हंड्रेड कर दीजिए, यानी कहने का मतलब हंड्रेड दो सौ बाई अठारह, यानी कहने का मतलब ग्यारह, हम्म, ग्यारह दूनी अठारह और अठारह दूनी छत्तीस, हाँ यानी ग्यारह, ग्यारह परसेंट, ग्यारह परसेंट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन भी करेक्ट आंसर होगा। अठारह दो बीस, बिल्कुल आठ, ग्यारह परसेंट इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, इस क्वेश्चन को बनाइएगा, सभी लोग बनाइएगा जी। नीला थोथा का रासायनिक सूत्र बताइए। पूरा लिस्ट आपको प्रोवाइड करा दिया गया था पेड वाले ग्रुप में। नीला थोथा फॉर्मूला संरचना सूत्र पूरा जो है ना सूत्र का जो है ना लिस्ट प्रोवाइड करा दिया गया था, सभी याद कर लीजिएगा।
और भी एक स्पेशल प्रोवाइड कराया जाएगा फॉर्मूला का, टेंशन नहीं लीजिए, ठीक है ना। नीला थोथा का रासायनिक सूत्र बताना है सभी को। नीला थोथा का रासायनिक सूत्र ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा C U S O four dot five H two O, ठीक है ना। ऑप्शन बी जो बोल रहे हो ना बिल्कुल करेक्ट आंसर बोल रहा हूँ। अगला क्वेश्चन की ओर मूव ऑन कीजिए। ग्लूकोज का मूलानुपाती सूत्र बताइए सभी लोग। ग्लूकोज का मूलानुपाती सूत्र क्या होगा जी? ग्लूकोज का मूलानुपाती सूत्र क्या होगा बताइएगा सभी लोग। सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, कंफ्यूज नहीं होना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिलेक्टेड क्वेश्चन है। सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स ग्लूकोज का मूलानुपाती सूत्र होता है। अगला क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, विद्युत अपघटन होने पर निम्नलिखित में से किसका आवेश एनोड पर समाप्त होगा? विद्युत अपघटन होने पर निम्नलिखित में से किसका आवेश एनोड पर समाप्त होता है? विद्युत अपघटन होने पर निम्नलिखित में से किसका आवेश एनोड पर समाप्त होता है? करेक्ट आंसर होगा विलायक अणु का। विलायक अणु ऑप्शन सी जो बोल रहे हो बिल्कुल करेक्ट आंसर बोल रहे हो। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है C U S O four A Q Z N S यानी Z, Z N S O four and क्या बन रहा है? सी यू बन रहा है। निम्न में से कौन सा अभिक्रिया है जी? पूरा आपको बताया गया था, गड़बड़ क्यों कर रहे हो, गड़बड़ नहीं करना है। देखिए मैं आपको पूरा बताया था कि नहीं, ध्यान से देखिएगा। कौन अभिक्रिया है जो देखिए यही ना है विस्थापन अभिक्रिया, डिस्प्लेसमेंट अभिक्रिया। वैसे अभिक्रिया जिसमें किसी तत्व के परमाणु दूसरे तत्व के यौगिक से उस तत्व के परमाणु को हटाकर स्वयं उसका स्थान ग्रहण कर लेता है और नया यौगिक बन जाता है ना, उसी को विस्थापन अभिक्रिया कहते हैं ना। देखिए वही चीज है ना, एक नया तत्व, ये तत्व और ये तत्व, ये दोनों जो है मिल करके एक नया तत्व का निर्माण कर ले रहा है, उसका स्थान जो है हटा दे रहा है, तो ये जो है ना विस्थापन अभिक्रिया है। बिल्कुल ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। ये सारा जो है करवाया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। धोबन सोडा क्या है जी? कितना बार बताया हूं, धोबन सोडा क्या है बताइएगा। कोई स्टूडेंट गड़बड़ नहीं करेगा। धोबन सोडा क्या है सब लोग बताइएगा। धोबन सोडा क्या है सभी लोग से आंसर आना चाहिए। धोबन सोडा क्या है? धोबन सोडा सोडियम कार्बोनेट को बोलते हैं। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का जो बोल रहे हो ना वो बिल्कुल करेक्ट आंसर बोल रहे हो। कोई आपस में बातें नहीं करेगा, स्टडी पर फोकस करो सभी लोग। चलिए अगला क्वेश्चन पे आते हैं। बर्मिलियन यानी सिंदूर, सिंदूर का रासायनिक नाम सभी लोग बताइएगा। सिंदूर का रासायनिक नाम सभी लोग बताइएगा।
सिंदूर का रासायनिक नाम क्या होगा जी? फुल एनर्जेटिक के साथ क्लासेस करना है। सिंदूर का सिंदूर का रासायनिक नाम क्या होता है? मर्क्यूरिक सल्फाइड होता है। क्या होता है? मर्क्यूरिक सल्फाइड होता है। ऑप्शन बी जो बोल रहे हो ना, बिल्कुल करेक्ट आंसर बोल रहे हो। अगला क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, बेंजीन का मूलानुपाती सूत्र सी एच है, यदि एन का मान छह है तो बेंजीन का अनुसूत्र क्या होगा? एक स्टूडेंट से गलत नहीं होना चाहिए, एक स्टूडेंट से गलत नहीं होना चाहिए, कोई स्टूडेंट गलत नहीं करेगा इस क्वेश्चन को। एन का वैल्यू छह दे रखा है तो क्या होगा? सी सिक्स एच सिक्स ही हो तो होगा ना। बेंजीन का पूरा आपको बताया भी गया था। देखिए मैं पूरा ये सभी करवाया गया है जी, कितना मैं आपको दिखाऊं टाइम नहीं है, लेकिन फिर भी आपको दिखा दो। देखिए बेंजीन का ये भी करवाया गया ना, और पूरा जो है हाईलाइट भी कर दिया गया था, ठीक है ना। चलिएगा मैं अब वही चीज बता रहा हूँ ना, वही क्वेश्चन को यहाँ पे करवाया जाता है उसी टाइप का, जो कि एग्जामिनर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब इसको बताइए कि कितना बार करवाया हूँ। अनुसूत्र और मूलानुपाती सूत्र के बीच में जो है ना संबंध रिलेशन बताना है, उसका फॉर्मूला ही तो पूछ दिया। फॉर्मूला सभी लोग बताइए, सभी लोग इस फॉर्मूला को बताइएगा। अनुसूत्र बराबर क्या होगा जी, सभी लोग बताइएगा, कोई गलत नहीं कीजिएगा। अनुसूत्र बराबर क्या होगा? मूलानुपाती सूत्र गुने एन होगा। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। ये इक्वेशन बताइएगा, अभिक्रिया दे रखा है, इक्वेशन दे रखा है, निम्न में से किसका उदाहरण है, कौन सा अभिक्रिया का उदाहरण है? देखिएगा ये जो है ना अभिक्रिया का रिएक्शन का उदाहरण डायरेक्ट पूछ देगा, और सभी करवाया भी गया है। संयोजन अभिक्रिया का देखिएगा, मैं ऑलरेडी यहाँ करवा दिया हूं, ये सारा चीज करवाया गया है। हम्म, संयोजन अभिक्रिया कहाँ गया जी? संयोजन अभिक्रिया देखिए यही गया ना, सारा चीज करवाया गया ना, इस सारा जो है ना इक्वेशन को याद कर लीजिएगा, कौन किसका इक्वेशन है पूछा जाता है। वैसे अभिक्रिया जिसमें दो या दो से अधिक पदार्थ आपस में संयोग करके नए पदार्थ का रचना करते हैं, संयोजक अभिक्रिया कहलाते हैं। ध्यान से देखिएगा, ये जो दो एक पदार्थ है, एक पदार्थ ये है, एक ये है, दोनों मिलकर के एक नया बन रहा है। Na और Cl मिलकर के क्या बन रहा है, NaCl बन रहा है ना। ये किसका अभिक्रिया है? ये संयोजन अभिक्रिया का एग्जाम्पल है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, निम्नलिखित समीकरण में से x का वैल्यू इक्वेशन को बैलेंस करना है। बैलेंस कीजिए इक्वेशन को सभी लोग, इक्वेशन को बैलेंस कीजिए सभी लोग।
Na2CO3 है, एक्स की जगह पे क्या होगा जी, Na2CO3, दो नाइट्रोजन दो नाइट्रोजन हो गया का CO3, CO3 एक CO वहां पे हो गया, एक वो वहां पे आ गया, बिल्कुल ऑक्सीजन भी बैलेंस है। एंड HCl में देखिए तो HCl, H, ओ, ओ, दो गो Cl है, हाइड्रोजन भी दो गो है, तो यहाँ पे दो आया ना, एक्स की जगह दो होगा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना। एक्स की जगह दो आएगा, टू एच सी एल आ जाएगा, तब इक्वेशन जो है ना टू एच सी एल आ जाएगा ना, तो इक्वेशन इसका बैलेंस हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, ईंधन का दहन होता है, इससे भी जो है करवाया गया। ईंधन का दहन अभिक्रिया कौन सा अभिक्रिया होता है जी? ईंधन का दहन किस अभिक्रिया के तहत होता है बताइएगा सभी लोग। ईंधन का दहन अभिक्रिया होता है, कौन अभिक्रिया होता है? ईंधन का दहन कौन अभिक्रिया होता है जी? ऑक्सीकरण अभिक्रिया। कौन सा ऑक्सीकरण अभिक्रिया होता है? ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा। आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो पूछा जा रहा है आपसे, जब मैग्नीशियम को वायु में जलाया जाता है तब एक सफेद भस्म या राख शेष रह जाती है, यह क्या होता है? ये क्या होता है जी? ये मैग्नीश, यहाँ मैग्नीशियम ऑक्साइड एमजीओ होता है, बिल्कुल ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सारा थ्योरी कंप्लीट करवा दिया गया है। CaCO3 ये अगर हीट करते हैं, उष्मा देते हैं, हीट करते हैं, उष्मा देते हैं, तो सीएओ और सीओ को किस रूप में जाना जाता है, ये भी करवाया गया है। कौन अभिक्रिया है जी? तापीय अभिक्रिया, क्योंकि उष्मा दे रहे हैं ना, उष्मा दे रहे हैं तो तापीय अभिक्रिया हो जाएगा, तापीय वियोजन। चलिए अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सिल्वर फॉस्फेट का सूत्र बताना है, सिल्वर फॉस्फेट का सूत्र बताना है, सभी लोग बताइएगा। सिल्वर फॉस्फेट का सूत्र बताना है, सभी लोग बताइएगा, सभी आंसर आना चाहिए। सिल्वर फॉस्फेट का सूत्र बताना है, क्या होगा? Ag3PO4 होगा। क्या होगा? Ag3PO4 होगा। आए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जब Zn से Zn plus two हो तो होता है, ये इक्वेशन को देखिए और बताइए कि इसमें क्या हो रहा है, कोई गलत नहीं करेगा। क्या हो रहा है बताइएगा सभी लोग, क्या हो रहा है जी इक्वेशन में? Zn से Zn plus two हो जा रहा है, क्या हो रहा है? दो इलेक्ट्रॉन खो रहा है कि एक इलेक्ट्रॉन खो रहा है कि दो इलेक्ट्रॉन प्राप्त कर रहा है कि एक इलेक्ट्रॉन प्राप्त कर रहा है, बताइएगा क्या हो रहा है?
जेड एन से प्लस टू हो रहा है, यानी दो इलेक्ट्रॉन को खो रहा है। ऑप्शन ए बोल रहे हो ना, वो बिल्कुल करेक्ट बोल रहे हो। आगे क्वेश्चन को बढ़ते हैं, सभी सिलेक्टेड क्वेश्चन है जी, बनाइएगा। वह कौन सी गैस है जो अमोनिया के संपर्क में आने पर सफेद धुआँ देता है? इंटरेस्टिंग क्वेश्चन। वह कौन सी गैस है जो अमोनिया के संपर्क में आने पर सफेद धुआँ देता है? वो गैस कौन सा है बताइएगा सभी लोग। वो गैस कौन सा है? वो गैस है SO2 gas है। कौन सा? SO2 है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, हमारे शरीर में भोजन पचने की क्रिया कौन सी अभिक्रिया है? हमारे शरीर में भोजन पचने की क्रिया कौन सी अभिक्रिया है? बताइएगा सभी लोग। ये भी करवाया गया, सारा चीजें थ्योरी में करवाया गया। थ्योरी को जो ढंग से पढ़ लिए ना, वो समझिए कि एक क्वेश्चन भी गलत नहीं कर रहे होगे, एक क्वेश्चन भी गलत नहीं कर रहे होगे। हमारे शरीर में भोजन पचने की अभिक्रिया कौन सी अभिक्रिया है जी? वियोजन या अपघटन अभिक्रिया इसको बोलते हैं। कौन सा? वियोजन या अपघटन अभिक्रिया। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, बनाइएगा सभी लोग, बताइएगा सभी लोग। क्लोरोफिल एवं सूर्य के प्रकाश में, क्लोरोफिल एवं सूर्य के प्रकाश में पौधे वायुमंडल से CO2 एवं पृथ्वी से जल लेकर अपने भोजन के लिए ग्लूकोज नामक कार्बोहाइड्रेट की रचना करते हैं। यह अभिक्रिया क्या कहलाती है? यह अभिक्रिया कौन सी अभिक्रिया है? सभी लोग बताइएगा, कोई गलत नहीं करेगा जी। और वैसे सभी को पता होगा, क्लोरोफिल एवं सूर्य के प्रकाश में पौधे वायुमंडल से CO2 एवं पृथ्वी से जल लेकर अपने भोजन के लिए ग्लूकोज नामक कार्बोहाइड्रेट की रचना करते हैं। यह अभिक्रिया को ही तो प्रकाश संश्लेषण बोलते हैं ना। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा क्या जा रहा है, ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन है कैल्शियम कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट के ऊष्मा द्वारा कैल्शियम ऑक्साइड एवं कार्बन डाइऑक्साइड में टूटने की अभिक्रिया किस प्रकार का रासायनिक अभिक्रिया है? ये अभिक्रिया किस प्रकार का रासायनिक अभिक्रिया है? ये अभी जो है ना वियोजन या अपघटन अभिक्रिया है। ये भी थ्योरी में करवा दिया गया है। आगे क्वेश्चन को बढ़ते हैं।
इसको बताइएगा। विद्युत अपघटन एक अभिक्रिया है, विद्युत अपघटन एक अभिक्रिया है, कौन सी अभिक्रिया होगा जी? विद्युत अपघटन वाला जो अभिक्रिया जो है ना वो कौन सी अभिक्रिया होगा? वो जो है ना वियोजन अभिक्रिया होगा। कौन सा? वियोजन अभिक्रिया, ऑप्शन एक करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे रहा, कैल्शियम कार्बोनेट के ताप द्वारा, कार्बन के ताप द्वारा डाइऑक्साइड और कैल्शियम ऑक्साइड में टूटने की क्रिया क्या कहलाती है? कैल्शियम कार्बोनेट के ताप द्वारा, कार्बन के ताप द्वारा डाइऑक्साइड और कैल्शियम ऑक्साइड के टूटने की अभिक्रिया क्या कहलाती है? कौन सी अभिक्रिया कहलाती है? कौन सी रिएक्शन कहलाता है जी बताइएगा। ये जो है ना वियोजन अभिक्रिया कहलाता है। जो ऑप्शन ए बोल रहे हो ना वो बिल्कुल करेक्ट आंसर बोल रहे हो। अगला क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे रहा, रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक अणुओं के बंधन क्या होते हैं? रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक अणुओं के बंधन क्या होते हैं? बनते हैं, टूटते हैं, अस्थायी रहते हैं। रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक अणुओं के बंधन जो होते हैं ना ये हमेशा बनते हैं, ठीक है ना। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक अणुओं के बंधन बनते हैं। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा, मनाएगा सभी लोग। दो या दो से अधिक पदार्थों के परस्पर संयोग से नए पदार्थ के बनने की क्रिया क्या कहलाती है? देखिए सारा करवाया गया है जी, वियोजन, विस्थापन, संयोजन, अपघटन सारा थ्योरी में करवाया गया है। ये सारा जो थ्योरी आपको दिख रहा है ना, ये सारा आप लोग को फिर से पढ़ लीजिएगा। देखिएगा वियोजन, अपघटन, संयोजन, विस्थापन, उभय अपघटन, विषमांग अभिक्रिया, समांग अभिक्रिया, होमोजेनियस, हेटेरोजेनियस, सारा चीज जो है ना आपको करवाया गया है। बस ध्यान से पढ़ करके जो है ना अपने कॉन्सेप्ट को बिल्डअप करना है ताकि एग्जाम में जो है ना आप अपना जलवा दिखा सकें। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर होगा, ये जो है ना संयोजन अभिक्रिया है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा, अभिक्रिया H two plus C L two से क्या बन रहा है? टू एच सी एल बन रहा है। ये कौन सा अभिक्रिया है? मैं ऑलरेडी बताया ना, इक्वेशन दे देगा आपसे, अभिक्रिया रिएक्शन पूछ देगा कौन सी रिएक्शन है जो है, तब जानिएगा तभी तो बना पाएगा, इसलिए सारा पढ़ लीजिएगा जी। ये कौन सा है जी? एच टू से सी एल टू दो जो मिल करके, दो एलिमेंट मिल करके नया जो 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 नया यौगिक बन रहा है, है ना, नया कंपाउंड जो बन रहा है ना, वो संयोजन अभिक्रिया, संयोजन हो रहा है, ठीक है ना। बिल्कुल ऑप्शन बी जो बोल रहे हो करेक्ट आंसर बोल रहे हो।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे रहा, बनाइएगा। अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करने में अधिक प्रभाव पड़ता है। अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करने में अधिक प्रभाव पड़ता है, किसका अधिक प्रभाव पड़ता है जी बताइएगा? ताप का, जल का, वायु का, वैज्ञानिक का। अभिक्रिया के वेग को प्रभावित करने में अधिक प्रभाव पड़ता है किसका? ये पड़ता है ताप का। ऑप्शन ए जो बोल रहे हो ना, बिल्कुल करेक्ट आंसर बोल रहे हो। अगला क्वेश्चन की ओर मूव ऑन करते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, प्लैटिनम को गर्म करने पर श्वेत तप्त व्हाइट हॉट हो जाता है, यह परिवर्तन कौन सी अभिक्रिया है, यह कौन सा परिवर्तन है जी बताना है सभी लोग। रेडियो सक्रिय है, भौतिक है, रासायनिक है, नाभिकीय है, नाभिकीय है सॉरी, बताइएगा सभी लोग। प्लैटिनम को गर्म करने पर वह श्वेत तप्त यानी व्हाइट हॉट हो जाता है, यह कौन सा अभिक्रिया है, कौन सा परिवर्तन है? ये जो है ना भौतिक परिवर्तन है। ऑप्शन बी जो बोल रहे हो ना बिल्कुल करेक्ट आंसर बोल रहे हो। प्लैटिनम को गर्म करने पर व्हाइट हॉट यानी श्वेत तप्त हो जाता है, यह परिवर्तन भौतिक परिवर्तन है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा, ठीक है ना। और है क्या, आज जो है ना क्लासेज को the end करते हैं, ठीक है ना। हम लोग केमिकल रिएक्शन पूरा कंप्लीट कर चुके हैं।